देखो, वीडियो शुरू करने से पहले मैं तुम्हें क्लियर कर दूं कि ना मैंने कल Chelsea का मैच देखा, ना मैंने कल Barcelona का मैच देखा, लेकिन मैंने हाईलाइट्स देखी हैं क्योंकि मैं आर्सेनल वर्सेस मैन सिटी देख रहा था और हाईलाइट्स में और स्टैट्स में जो मैंने देखा है उससे पता चल रहा है यार कि Chelsea के साथ अभी क्या हो रहा है। लेकिन Chelsea पे बात करने से पहले बारसा पे बात करनी ज़रूरी है क्योंकि Xavi ने लीग जिता दी अपने पहले सीज़न में, Xavi ने उनको सुपर कोपा दे एस्पेनिया जिता दिया। लेकिन आप अगर यहाँ एक सिनेरियो देखोगे ना जो लगातार सीज़न की शुरुआत से अब तक चला आ रहा है कि कंसिस्टेंसी नहीं है और हेयर एंड there कहीं ना कहीं डिफेंस के दम पर मैच जीते जा रहे थे। कल रात में अवे खेले वो और वो हार गए मैच Rayo Vallecano के अगेंस्ट। अब अभी तक जब तक टीम जीतती है वन नील तब तक तो बड़ा अच्छा लगता है। तैंतीस पॉइंट निकाले आपने, ग्यारह मैचेस जीते हैं वन नील की स्कोर लाइन से, तो आपने देखा कि यार देखो वन नील की score line is pretty much beneficial क्योंकि हमें पता है हमें डिफेंड कैसे करना है। लेकिन यही जब वन नील की स्कोर लाइन आपके अगेंस्ट जाती है और जब आप हार जाते हो ना टू वन से या वन नील से, तब पता चलता है कि आपकी टीम में गोल स्कोरर्स नहीं है। आपकी टीम में जो एक मोमेंटम बिल्ड होना चाहिए, जो एक मिडफील्ड बैलेंस होना चाहिए, वो नहीं है। और इसके लिए मैं ब्लेम कहीं ना कहीं प्लेयर्स को भी करूंगा और Xavi को भी करूंगा क्योंकि लगातार वन नील की विक्ट्रीज निकालने के बाद ना आप कंप्लेसेंट हो गए, आपने इंप्रूवमेंट की नहीं है। और आप अगर यहाँ देखो तो lewandowski ने जिस तरीके से सीज़न की शुरुआत की थी और lewandowski जिस तरीके से सीज़न का एंड कर रहे हैं, उसमें ज़मीन और आसमान का अंतर है। तो ये कहीं ना कहीं अगले सीज़न में जाकर Barcelona को सॉल्व करना पड़ेगा और अगर यही तरीका रहा Barcelona की विक्ट्रीज़ का तो अभी जो फ़ैन बेस Xavi के गुणगान कर रहा था वो अगली साल में Xavi के अगेंस्ट भी खड़ा हो सकता है। And I am not saying this कि Messi आने वाला है ये रीज़न है, लेकिन एक आइडेंटिटी होती है ना एक फुटबॉल क्लब की कि वो क्या फुटबॉल खेल रहे हैं, वो कैसे अपना अटैक बना रहे हैं, कै, कैसे वो डिफेंड कर रहे हैं, प्रोग्रेसिव पासिंग में उनकी फॉर्मेशन क्या है, क्या टैक्टिक्स यूज़ की जा रही हैं। अभी Barcelona के करंट सेटअप को देखोगे आप तो कहोगे यार जीत रहे हैं, बस जीत ही रहे हैं और कुछ नहीं हो रहा। और ये चीज़ कहीं ना कहीं Xavi के ऊपर डिपेंड इसलिए करती है क्योंकि Xavi ने अपने इन विक्ट्रीज़ के बाद गेम स्टाइल में या फिर प्लेयर इंस्ट्रक्शंस में कोई चेंज नहीं किए। और डेफिनेटली आप ये बोलोगे यार कि डेम्बेले इंजर्ड है अभी, ये है वो है, I get that भाई, I completely agree with that part. इतनी इंजरी स्ट्रक सीजन में भी आपने La liga जीत ली, बहुत अच्छी बात है। लेकिन अगर आप ये सोचो कि वो जो वन नील की विक्ट्रीज आई थी, अगर उसमें दो तीन गेम्स में अगर ड्रॉ हो जाता तो अभी जो ग्यारह पॉइंट की लीड है वो आप अभी बहुत कम पे होते, आप पाँच या चार पॉइंट की लीड पर होते। और कल इतना अच्छा मौका दिया REAL MADRID ने अपना गेम हार कर, और उसके बाद आज आपने आकर पॉइंट्स ड्रॉप कर दिए।
उसमें घबराने वाली कोई बात नहीं है। आप तो टाइटल जीत ही रहे हो, ग्यारह पॉइंट का अभी भी आपके पास मार्जिन है, बड़े आराम से बड़े प्यार से आप मैच जीत जाओगे, यहाँ पे लीग जीत जाओगे, उसकी कोई टेंशन नहीं है। बस पॉइंट ये है कि Xavi को सीखना पड़ेगा बहुत ज़्यादा, Xavi को बहुत इंप्रूवमेंट की ज़रूरत है। अपने पहले सीजन में Xavi ने जो करके दिखाया बारसा के साथ, वो हम में से किसी ने एक्सपेक्ट नहीं किया था, to win the league with new signings and in in his very first year as the full time manager of Barcelona. तो हाँ, वो बहुत बड़ा एक सरप्राइज पैकेज प्रेजेंट किया Xavi ने, and he took Barcelona to the position जहां शायद बारसा का फैन बेस और पूरी you know footballing world expect नहीं कर रही थी Xavi से। But at the same time यार, यहाँ पर बड़े बड़े नाम वाले प्लेयर्स ने let down किया है। एंड देखो, I am not saying कि blame Lewandowski, but at least you can question him, right? Because इतना हाई पेडिग्री का प्लेयर जब आ रहा है टीम में और वो स्टेप अप नहीं कर रहा है और वो जब गोल स्कोर नहीं कर रहा है, तो कहीं ना कहीं लगता है यार कि हमने क्यों इन्वेस्टमेंट किया। और मैं ऐसे बात नहीं कर रहा, मैं इन जनरल बात कर रहा हूँ। वर्ल्ड कप के बाद जो आपने देखी है परफॉर्मेंसेज lewandowski की, इतनी कन्विंसिंग नहीं रही हैं। आप चैंपियंस लीग से बाहर हुए थे, बड़े मैचेस में आपने चांसेस मिस किए बायर्न के अगेंस्ट, इंटर के अगेंस्ट, फिर आप उसके बाद यूरोपा लीग में, यूरोपा लीग में भी उसने सिर्फ पेनल्टी स्कोर की, other than that he was no nowhere to be seen. तो कहीं ना कहीं भाई एक सवाल निशान lewandowski की एक आप कह सकते हो बिग गेम जो टैग है उस पर भी खड़ा होता है सवाल। बड़ा बारसा फैन बेस अगली साल बहुत सारी उम्मीदें लेकर ज़रूर उतरेगा सीज़न में। अच्छी बात ये कि ये सीज़न ख़त्म हो रहा है और इसके बाद आपको बारसा को सफ़र करते नहीं देखना पड़ेगा। It is what it is, you are the new La Liga champion, you are the champions of Spain, soon to be champions of Spain. अभी बस एक थप, ठप्पा लगना बाकी है, बाकी आप जीत ही चुके हो। लेकिन अब बारसा से ना यहाँ पर Chelsea की ओर चलते हैं। भाई देखो, मैं मजाक नहीं कर रहा और मैं ऐसा भी नहीं है कि मैं यूनाइटेड फ़ैन हूँ तो मैं ये बोलने लगूँ कि यार नहीं यार Chelsea के साथ जो हो रहा है अच्छा हो रहा है। Chelsea लिटरली अभी इस पोजीशन में है कि they can also get relegated. I I know that they won't get relegated, but अगर आप उनका सिनेरियो देखोगे, they are just ten points away from that relegation वाला जो एक जोन है वहाँ से। अभी टॉप फोर टॉप सिक्स तो दूर दूर की बात है, अभी तो रेलीगेशन जोन के वो इतना करीब बैठे हुए हैं कि सारे Chelsea फैन बेस को कोई उम्मीद ही नहीं है। कल कल Lampard को बू किया गया Stamford Bridge पे क्योंकि भाई he hasn't won a match since his return back to Chelsea. और यहाँ पर आप देख रहे हो कल जो टीम सिलेक्शन था, सारे आपने न्यू साइनिंग्स को बेंच कर दिया। कॉनर गैलेगर वाज स्टार्टिंग, सिर्फ एक अटैकर था आपका स्टर्लिंग, आप उसके साथ खेल रहे थे। एंड पूरी पूरी जो टीम थी भाई इतनी लो ऑन एनर्जी, इतनी लो ऑन एम्बिशन थी कि वो हाईलाइट हो रहा था उनकी परफॉर्मेंस में। Brentford के लिए इतना आसान था Chelsea को ओपन अप करना। एक तो पहली बात है आपने ओन गोल कंसीड कर लिया, वहाँ भी जो थोड़ा बहुत कॉन्फिडेंस आपके पास होता वो भी आपका शटर हो गया। और उसके बाद यार जब आप अपने होम पर भी सामने वाली टीम से डोमिनेट हो रहे हो तो आपको पता चल रहा है कि करंट स्टेट जो है प्लेयर्स, जो जो मेंटल स्टेट है प्लेयर्स की और जो अभी मैनेजर की मेंटल स्टेट है वो कितनी ज़्यादा डाउन है।
और Lampard जो कि लेजेंड है Chelsea के, अगर उनको Stamford Bridge की जो ऑडियंस है वो बू कर रही है तो समझ सकते हो कि पानी कितना सर से ऊपर उठ चुका है। पहली गलती टूकल को सेक करना, दूसरी गलती ग्राहम पॉटर को अपॉइंट करना टूकल को सेक करके, उसके बाद ग्राहम पॉटर को भी सेक कर देना बिना किसी वजह, क्योंकि आपको पता था यार कि यहां से आप क्या ही करने वाले थे, राइट। यहां से आप क्या करते, यहां से आप कितना आगे जाते, आप टॉप फोर तो नहीं आने वाले थे, आप टॉप सिक्स तो नहीं आने वाले थे। आपने ग्राहम पॉटर को सेक किया और उसके बाद आप फ्रैंक Lampard को लेकर आए जो पिछले सोलह सत्रह मैचेस में सिर्फ एक मैच जीता हुआ था, और एवर्टन ने उसको इसीलिए सेक किया था because he was not good enough to keep them alive in the Premier League. तो ये जो डिसीजंस लिए गए Chelsea के लिए, ये किस तरीके से सही थे? आपने देना था पूरा टाइम ग्राहम पॉटर को सीजन के एंड में, और उसके बाद नया मैनेजर लेकर आना था, जो कि आपने नहीं किया। उसके बाद आपने आपने लुइस एनरिक की प्रेजेंटेशन को बिल्कुल दरकिनार कर दिया। आपको एक पपेट चाहिए अपनी हायर मतलब मैनेजेरियल पोस्ट पे, जो कि जी हजूरी करे आपके ओनर्स की, Todd Boehly की। और ये कहीं ना कहीं आप देख रहे हो, this is the worst version of Manchester United under Glazers. Chelsea could be in much worse situation, जहां हम हैं हमसे भी ज़्यादा खराब सिचुएशन में जा सकते हैं वो, अगर उन्होंने यहाँ से रिकवरी नहीं की। प्लेयर्स का मोराल डाउन है, प्लेयर्स इतने अबंडेंस में है, और उसके बाद सैलरी पैकेज इतना ज़्यादा है, प्लेयर्स से कॉन्ट्रैक्ट अभी रिजॉल्व नहीं हुए हैं। Then again Mauricio Pochettino season की शुरुआत में आएंगे तो उनको क्या मैच मिलेगा यार संभालने के लिए, ये भी तो सोचो। चलो हम हमने मान लिया कि ठीक है Chelsea कहीं फिनिश करेगी, चौदहवें पे, पंद्रह पे, सोलहवें पे, कहीं भी जाएगी, रेलीगेट नहीं होंगे, लेकिन यहाँ फिनिश करेंगे। भाई उस टीम को खड़ा करने के लिए तो बहुत टाइम चाहिए ना उनको। तो मॉरिसियो पोचेटिनो के हाथ में कोई छड़ी तो है नहीं कि वो आएगा और जितने आपके प्लेयर्स अंडर परफॉर्म कर रहे हैं या फिर जो आपका स्क्वाड है जो मोटिवेटेड नहीं है उसको दो महीने के अंदर ही ऐसा पावरफुल बना देगा कि वो सीधे premierleague टाइटल के लिए कम्पीट करने लगेंगे। आपने एक के बाद एक के बाद एक गलती की, और सबसे बड़ी गलती जो थी वो थी फ्रैंक Lampard को अपॉइंट करना। आप किसी और मैनेजर को लेकर आते, आप उसको टाइम देते, ग्राहम पॉटर को टाइम देना चाहिए था मेरे हिसाब से तो। अब आप ये सोचो कि अभी आपका लुकाकू वगैरह वापस आएगा, उसका वेज बढ़ेगा आपका, आप उसको भी सेल नहीं करो, लुकाकू के फ्यूचर का भी पता नहीं है। रिपोर्ट्स के according Lukaku will return back to Chelsea and फिर Chelsea डिसीजन लेगी करना क्या है उसके साथ। आपके पास इतना टैलेंटेड स्क्वाड था, आपको एक अच्छा मैनेजर लेकर आना था जो आपको रेलेवेंस रेलेवेंसी दे देता वापस से थोड़ी सी, जो कि आपको नहीं मिल रही है। आप सोचो दस मैचेस से अन मतलब आप आप विनलेस हो, अनडिफीटेड नहीं विनलेस हो, अनडिफीटेड तो हो कहाँ, सारे तो हार ही रहे हो, आप विनलेस हो। केवल आप डॉर्टमुंड वाला गेम जीते थे, उसके आगे उसके पीछे एक एक गेम जीते और उसके बाद से आप विनलेस रहे हो। भाई Chelsea फैंस जो जो भी ट्रॉमा से गुजर रहे हैं, मैं उससे रिलेट नहीं कर सकता, क्योंकि मैं समझ सकता हूँ उनका वो कि क्या टेंशन है, क्या एक फ्रस्ट्रेशन है, क्योंकि मैं भी फ्रस्ट्रेटिंग उससे टाइम से निकला हूँ। लेकिन हाँ, जिस पोजीशन में है और जिस ख़राब हालत में है Chelsea, भाई मैं सही बताऊँ, दस साल में यूनाइटेड ने कुछ नहीं किया, कुछ जीता नहीं ग्लेजर्स के वजह से, और हमने premierleague टाइटल के लिए कम्पीट नहीं किया, लेकिन कि, कितनी भी ख़राब रही हो यूनाइटेड, इतनी ख़राब हालत हमारी कभी नहीं रही। एंड ये आपको भी पता है अगर आप Chelsea को सपोर्ट करते हो कि यूनाइटेड इतनी ख़राब थी, हम लोगों को इतना ट्रोल किया गया। अभी पता है Chelsea को राइवल फैन बेस ट्रोल भी नहीं कर रहा, क्योंकि ट्रोल करने के लिए भी कुछ होना चाहिए, एटलीस्ट एक आधा गेम में कुछ निकलना चाहिए। एंड इस ट्रोल की वजह और इस इस जब आपके राइवल्स आपके लिए सिंपैथी फील करने लगे ना, जब आपके राइवल्स आपको सांत्वना देने लगे, तब समझ जाओ कि हालत कितनी ख़राब है। क्योंकि एक फुट मतलब एक राइवल के लिए सबसे जो लोएस्ट पॉइंट होता है वो है कि उसका सबसे बड़ा जो प्रतिद्वंदी है, जो उसका राइवल है, वो उसको आके वो कर रहा है, कंसोलिडेट कर रहा है कि भाई नहीं यार सब ठीक हो जाएगा। तो अभी Chelsea के साथ वही हो रहा है और पता नहीं ये कितने टाइम तक चलेगा, क्या कैसे चेंज करेंगे ये Todd Boehly और उनका जो कंसोर्टियम है वो। पहली बात तो ये, keep Todd Boehly out of the footballing decisions, dressing room में एंट्री किसी को नहीं मिलनी चाहिए। एक रिपोर्ट पढ़ी थी मैंने कि थॉमस टूकल को इसलिए सैक किया गया क्योंकि उसने Todd Boehly को मना कर दिया कि ड्रेसिंग रूम में आप नहीं आओगे। भाई उसमें गलत क्या है यार, मैनेजर की रिस्पॉन्सिबिलिटी है ड्रेसिंग रूम को हैंडल करना, ना कि आपके ओनर की रिस्पॉन्सिबिलिटी। और अगर Todd Boehly को इतनी चीज़ समझ में नहीं आ रही है तो फिर भाई Chelsea का फ्यूचर क्या होगा, कैसे होगा, I can't even comment. और देखो अब वो तो Chelsea फैंस बेहतर तरीके से जानते हैं कि उनके क्लब के साथ क्या हो रहा है, लेकिन अगला गेम उनका आर्सेनल से है, फिर मैन सिटी है, फिर यूनाइटेड है, फिर न्यूकासल है। सोचो चार गेम में अगर ये एक भी नहीं जीते तो कितनी मुश्किल हो जाएगी उनके लिए। मतलब मैं ये नहीं कह रहा कि रेलीगेट हो जाएंगे, लेकिन कितने करीब आ जाएंगे वो रेलीगेशन जोन के। कैन यू इमेजिन भाई, this is crazy, this is crazy literally.